कांग्रेस विधायक दल के नेता और ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि मांडर विधानसभा उपचुनाव में लड़ाई सीधी है। बीजेपी से कांग्रेस ये उपचुनाव जीत रही है। जीत का अंतर पिछली बार से दोगुना हो जाएगा। बीजेपी के दावों की हवा निकल जाएगी। सोमवार को मुख्यमंत्री hemant soren की भी सभा होगी। तो मांडर उपचुनाव को लेकर और किस तरीके से चीजें आगे बढ़ रही हैं, क्या कांग्रेस को लग रहा है, ऐसे बहुत सारे सवालों को लेकर उनसे हमारे सहयोगी विपिन उपाध्याय ने बात की तो उन्होंने क्या कहा वो हम आपको सुनवा रहे हैं।
मांडर उपचुनाव के लिए 23 तारीख को वोटिंग होना है और वोटिंग से पहले कांग्रेस ने पूरी ताकत मांडर उपचुनाव में झोंक दी है। इस वक्त हमारे साथ सूबे के ग्रामीण विकास मंत्री और कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम मौजूद है। आलमगीर साहब, ये जो उपचुनाव हो रहा है, किस तरह से इस लड़ाई को आप लोग देख रहे हैं और अब तक क्या रिस्पॉन्स है?
देखिए, ये लड़ाई तो बंधु तिर्की जी का मेंबरशिप रद्द होने के बाद आज उनकी ही बेटी शिल्पा नेहा तिर्की जो गठबंधन के समर्थित कांग्रेस के उम्मीदवार के रूप में काम कर रही है
मांडर विधानसभा कर विधायक हाँ तो रौरे मन याद रखब आवे वाला जून 2022 बृहस्पतिवार के
और लगातार कई रोज से व्यक्तिगत रूप से हम भी इस क्षेत्र को दौरा किए हैं और सभी समुदाय के वोटर के पास जाने का सौभाग्य हमको मिला है।
श्रीमती शिल्पी ने।
बंधु तिर्की जी का इस क्षेत्र में अच्छा पकड़ है, एक तो वो हुआ और लोगों का ये समझ में आ रहा है कि बंधु तिर्की जी हमारे लिए काम कर रहे थे, षड्यंत्र के तहत उनको हटा दिया गया, एक सिंपैथी उसके पक्ष में है। और उनकी बेटी आई है, अपनी नौकरी छोड़कर आई है, वो भी एक सिंपैथी है। तो मिला जुला कर कहा जा सकता है कि इस उपचुनाव जो है ये गठबंधन की जीत होगी और कांग्रेस उम्मीदवार की जीत होगी। और हम व्यक्तिगत जो मेरा अनुभव है, बहुत दिनों से राजनीति करते हैं, फलाफल तो नतीजा जो है 26 तारीख को ही आएगा, लेकिन हम आशावादी हैं और हम आश्वस्त हैं कि बंधु तिर्की से भी जो वोट 2019 में उसको प्राप्त हुआ था उससे दुगुना वोट से ये शिल्पा नेहा तिर्की जीतेगी। और कल हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी भी आ रहे हैं, तो गठबंधन हर एक कॉर्नर से अपना कोशिश कर रही है। और मुझे लगता है कि लड़ाई जो है त्रिकोणीय नहीं है। लोग कहते हैं कि त्रिकोणीय लड़ाई है, लेकिन आज धीरे धीरे जो चीज हमको देखने मिला कि विशेष करके एक समुदाय, माइनॉरिटी समुदाय के लोग जो लास्ट चुनाव में ओवैसी के नाम पर उनके टिकट दिया गया था, उसके सिंबल दिया गया था, उसमें करीब करीब 22-24 हजार वोट उनको मिला था। लेकिन इस बार लोगों का रुझान नहीं है, जो उनका उम्मीदवार ही नहीं है, फिर वो क्यों आ रहे हैं? या तो नहीं कि हमारा वोट को बिखराव करने के लिए, कोई लोग का शंका है कि भारतीय जनता पार्टी को मदद करने के लिए, इसलिए उस समुदाय के जो वोट गया था AIM के नाम पर, वो वोट भी शिफ्ट होकर कांग्रेस में आ रही है, इसलिए जीत सुनिश्चित है।
ये थे कांग्रेस विधायक दल के नेता, जिन्होंने साफ तौर पर कहा है कि रिकॉर्ड मतों से कांग्रेस यहां पर उपचुनाव जीतने जा रही है और बीजेपी जो भी आरोप लगा रही है उसका असर बीते 3 उपचुनाव में जनता ने बीजेपी के खिलाफ वोट देकर जताया है। सहयोगी सुशील के साथ विपिन उपाध्याय, news11 मांडर।
उपचुनाव को लेकर अब सरगर्मियां अपने शबाब पर होती नजर आ रही, शबाब पर है और पूरी ताकत झोंक दी है तमाम दलों ने। और इसी कड़ी में मुख्यमंत्री hemant soren भी अब चुनावी सभाओं को संबोधित करने जा रहे हैं। तो देखिए, बड़ी खबर ये कि मुख्यमंत्री hemant soren भी चुनावी सभाओं को संबोधित करेंगे और कांग्रेस के प्रत्याशी शिल्पी नेहा तिर्की के पक्ष में वोटिंग की अपील करेंगे। तो मांडर विधानसभा उपचुनाव में अब लड़ाई सीधी, कांग्रेस का यह मानना है कि लड़ाई सीधी है, कोई इसमें तिकोनिया मुकाबला है नहीं। आलमगीर आलम से जब हमारे सहयोगी विपिन उपाध्याय ने बात की तो उन्होंने कहा कि देखिए, ऐसा कुछ है नहीं, जो है मुकाबला वो सीधा सीधा है। मीडिया में इसे तिकोनिया माना जा रहा है लेकिन ऐसा है नहीं, त्रिकोणीय है नहीं ये, बल्कि सीधी लड़ाई है और साफ तौर पर कांग्रेस यहां पर जीतेगी और इस बार जीत का मार्जिन भी पहले के मुकाबले दोगुना होगा, उन्हें पूरा भरोसा है।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। news11 bharat, सच है तो दिखेगा।